Hello दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, जो अभी-अभी आपका डीडीसी का पहली शिफ्ट का पेपर हुआ है। बेहद आसान ये पेपर आ गया, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी आसान आज का पेपर आ गया है। तो गाइस, हम आपको बता देते हैं जो भी हम आंसर की लेकर आए हैं हंड्रेड परसेंट रियल आंसर की है। सभी सवालों को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, अगले पेपर में आपके सात से आठ सवाल रिपीट करने वाले हैं। देख लेते गाइस क्या-क्या सवाल आपके पहले शिफ्ट में पूछे गए। तो दोस्तों, उससे पहले अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल को ऑल कर लेंगे ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। देख लेते गाइस पहला सवाल क्या पूछा गया। पहला सवाल आपका पहले शिफ्ट में पूछा गया, सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? सबसे बढ़िया रस किसको माना जाता है? रौद्र रस, श्रृंगार रस, करुण रस, वीर रस। राइट आंसर हो जाएगा आपका श्रृंगार रस। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं गाइस अगला सवाल, सवाल नंबर दो, सही वर्तनी छांटिए, इसमें से सही वर्तनी कौन सी होगी ये आपको बताना है। तो गाइस जिसमें आपका आधा तय होगा आधा सह होगा वही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आपकी सही वर्तनी है वो है बी ऑप्शन। ओके, अगला सवाल देख लेते हैं। पेपर आपका इजी था, अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। और गाइस मैं आपको गारंटी देता हूँ वीडियो आपकी बहुत बेहतरीन होगी अगर आपने वीडियो पूरा देखा। अगला सवाल देख लेते हैं, सवाल नंबर तीन, दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? तो गाइस संधि का नाम है दीर्घ संधि। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल देख लेते हैं क्या पूछा गया। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछ लिया गया। सवाल नंबर चार, कपिस में प्रयुक्त संधि का नाम क्या होगा? तो गाइस इसमें कपिस में जो प्रयुक्त संधि है उसका नाम क्या होगा? दीर्घ संधि। थर्ड ऑप्शन इस सवाल का भी राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आप लोग वीडियो को लाइक कर रहे होंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी आप लोग कर रहे होंगे, क्योंकि गाइस मैं आपको बता दूं गणित और रीजनिंग को, सॉरी मैथ को और जितना भी आपके सवाल है गणित के सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूं। अगला सवाल भी देख लेते हैं, सवाल नंबर पाँच। दोस्तों इस पेपर में आपका जीके, मैथ, इंग्लिश और हिंदी के काफ़ी सवाल पूछे गए बढ़िया बढ़िया। हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? शांत रस। डी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। ओके गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं। और गाइस आपको बता दूं टोटल रस कितने हैं हमारे, ग्यारह, ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल देख लेते हैं, सवाल नंबर छः, सन्मति का सही संधि विच्छेद क्या होगा? सन्मति का सही संधि विच्छेद क्या होगा? सम प्लस मति, यानी इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा सत प्लस मति। फर्स्ट ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। सब्सक्राइब करते रहना और वीडियो को लाइक करते रहना। अगला सवाल भी देख लेते हैं। सवाल नंबर सात, इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो गाइस इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा? सातवें का बी ऑप्शन, इति प्लस आदि। सेकंड ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। सवाल नंबर आठ, हिंदी वर्णमाला हिंदी वर्णमाला में कितने स्वर हैं? तो गाइस मैं बता दूं स्वर है आपके टोटल स्वर ग्यारह, व्यंजन कितने हैं? व्यंजन है टोटल तैंतीस और टोटल लेटर कितने हैं? फिफ्टी टू। ये भी आपको याद रखना है। ओके, स्वर आपके ग्यारह, व्यंजन आपके तैंतीस, राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। ओके गाइस, आगे बढ़ लेते हैं, अब जीके के सवालों को भी देख लेते हैं फटाफट। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछ लिया गया, अगला आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप कब और कहां आयोजित किया जाएगा? तो गाइस ये कहां आयोजित किया जाएगा? दो हज़ार बाईस में दक्षिण अफ्रीका में। ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल देख लेते हैं। सवाल एक ये भी पूछा गया, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक के नवीन अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? इनका नाम है मार, मार्कोस ट्रायोस। ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल देख लेते हैं। सवाल एक ये भी पूछा गया, गुजरात का प्रसिद्ध द्वारकाधीश मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? तो गाइज ये गोमती नदी के किनारे स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल देख लेते हैं, कवक विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? कवक कवक जन सॉरी कवक विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? माइकेली को। माइकेली इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल, केंद्रीय पुलिस बल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो गाइज ये आपका है नई दिल्ली में, ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों लाइक करते हुए चलेंगे और सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलेंगे। सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। अगला सवाल भी देख लेते हैं, परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी नील्स बोर के द्वारा। ये तो बेसिक सवाल है, ये भी कई बार पूछ ले जाते हैं। अगला सवाल देख लेते हैं, फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है? तो गाइज इसका नया नाम है अरुण जेटली स्टेडियम, ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल देख लेते हैं, एक सवाल आपका ये भी पूछ लिया गया, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो गाइज ये किया गया था छह अगस्त उन्नीस सौ बावन में, ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल भी देख लेते हैं, क्या पूछा गया। एक सवाल ये पूछा गया, चंद्रयान दो मिशन किस व्हीकल द्वारा लॉन्च किया गया था? यह किया गया था G S L V M K three द्वारा। ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। गाइज अगर आपने अब ये वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आपके चांसेस सिलेक्शन की। अगला सवाल भी देख लेते हैं, एक सवाल ये पूछा गया 1982 के एशियाई खेलों की मेज़बानी कौन सा देश के द्वारा की गई थी? तो गाइस ये की गई थी 1900 एशियाई खेल किसके द्वारा किए गए थे? भारत के द्वारा। इंडिया इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं। तो गाइस अब अंग्रेजी की बात कर लेते हैं। इसने पूछा है ओडेसियस का मीनिंग क्या होगा? तो गाइस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा ब्रेव। डी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ओके, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये पूछा गया अंग्रेजी का। गाइस जो भी बच्चों ने मुझे बताया हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोग ध्यान से देख रहे होंगे। ऑब्डुरेट का मीनिंग क्या होगा? ऑब्डुरेट का मतलब होता है जिद्दी, जिद्दी यानी स्टबर्न। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। इसका मीनिंग भी होता है हटी, हटी मतलब जो कोई अपनी हट करता है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। अगला सवाल देख लेते हैं, सवाल नंबर तीन, one who reacts at the slightest, one who react at this slightest stimulus, मतलब जो छोटी छोटी बातों पर रिएक्ट करता है उसको बोलते हैं क्या? एक्साइटेबल, मतलब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होना। तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं, the study of population is known as, जो हमारी पॉपुलेशन की स्टडी होती है इसको क्या बोला जाता है, ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा जेनियोलॉजी। सी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल आपका पहले शिफ्ट में ये भी पूछा गया, बहुत बेहतरीन सवाल है गाइस। मैथ के मैथ के सवालों को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। अब आपकी वीडियो बहुत बेहतरीन होने वाली है। अगर वीडियो पूरा देखोगे सात से आठ सवाल आपके अगले पेपर में यहाँ से पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। लाइक करते रहना, सब्सक्राइब भी आप लोग करते रहना। Which of the following word is a preposition, कौन सी आपकी प्रीपोजिशन है इनमें से, ये आपको बताना है। तो गाइस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा आपका बियॉन्ड। बियॉन्ड इस सवाल का करेक्ट आंसर चला जाएगा, ए ऑप्शन। अगला सवाल देख लेते हैं। तो गाइस बात कर लेते हैं अब गणित के सवालों की ट्रिक की, क्या क्या गणित के सवाल पूछे गए। देखो, किसी उत्पाद के क्रय मूल्य और अंकित मूल्य का अनुपात दिया गया तीन अनुपात ग्यारह। यदि दुकानदार पचास परसेंट की छूट देता है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करिए। अब प्रॉफिट परसेंट निकालना है तो क्या आपको निकालना पड़ेगा? Selling price minus cost price upon selling sorry cost price. अब आपको क्या चाहिए? देखो, आपको क्रय मूल्य तो पता है लेकिन विक्रय मूल्य नहीं पता, कैसे निकालेंगे? आपका ये अंकित मूल्य दिया गया है, अंकित मूल्य है दस, दस पे पचास परसेंट की छूट है, तो गाइज ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच रुपये। पाँच रुपये की छूट देगा। अगर पाँच रुपये की छूट देगा तो सेलिंग प्राइस क्या आ जाएगा, हमारा अंकित मूल्य है दस, जब दस में से आप ये छूट को घटा दोगे पाँच को, तो आपका जो विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस है वो आ जाएगा पाँच रुपये। ठीक है, देखो हमें ये आपका है कॉस्ट प्राइस, क्या है तीन, हमें कॉस्ट प्राइस भी मिल गया, सेलिंग प्राइस भी मिल गया। आप प्रॉफिट परसेंट आराम से निकाल सकते हो। कैसे, पाँच माइनस तीन बटे तीन, ये हो जाएगा दो बटे तीन, और गुणा कर देंगे सौ से। तो जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये आएगा आपका दो बटे तीन गुणा सौ, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन छंग अठारह, यानी छियासठ दशमलव छः छः परसेंट। फर्स्ट ऑप्शन इस सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो गाइस इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। कैसे करेंगे, पहले अपनी छूट निकाल लेंगे, छूट निकालने के बाद में सेलिंग प्राइस निकाल लेंगे, कॉस्ट प्राइस हमें दिया हुआ है और इसे घटा के आप लोग परसेंटेज निकाल लोगे। ओके गाइस, आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं कैसे आपको करना था। बेहतरीन सवाल है। तो गाइज अगर आप लोग ऐसे डेली ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, मम्मी पापा का सपना रियलिटी में पूरा करना चाहते हो, तो गाइज सब्सक्राइब करते रहना और वीडियो को लाइक भी करते रहना। एक सवाल ये पूछा गया, दो संख्याओं 24 और 56 का लेस है मैसे का अनुपात ज्ञात कीजिए, यानी एलसीएम और एचसीएफ। देखो एलसीएम कैसे निकालेंगे, किसका, 24 का 56 का। देखो अब इनके लेसे और मैसे का अनुपात आपको बताना है। इनका एलसीएम कैसे निकलेगा, आठ तीन चौबीस और आठ सती छप्पन। अब देखो एक कॉमन वाला तो उठा लो यहाँ पर, ये आ गया। चलो अब ये दोनों भी बचे, इनकी गुणा एक साथ कर दो, सात गुणा तीन, ये आपका एलसीएम निकल के आ जाएगा, ये आएगा एक सौ अड़सठ। ठीक है, एक सौ अड़सठ इसका एलसीएम आ गया। अब इनका मैसे निकालो, मैसे कैसे निकलेगा, देखो आठ गुणा तीन, आठ गुणा सात, ये वाला। तो गाइज इनमें कॉमन फैक्टर कौन सा है हाईएस्ट, ये वाला, तो ये आपका एचसीएफ हो गया, यानी ये आ गया आठ। अब किन का अनुपात लेना है, एक सौ अड़सठ का और आठ का अनुपात लेना है। एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ और आठ का अनुपात लेना है। आठ एकम आठ, आठ दून सोलह, आठ एकम आठ, इक्कीस अनुपात एक, यानी बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग इस सवाल करके आ सकते थे। मैंने एलसीएम भी बता दिया, एचसीएफ भी बता दिया और इनका अनुपात लेकर भी बता दिया, यही आपसे पूछा गया था। ओके गाइस, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। एक सवाल ये पूछ लिया गया, पी क्यू का अनुपात दिया गया है, पी आर का अनुपात दिया गया, क्यू और आर का अनुपात पूछा है। देखो हम इसको कैसे लिख लेते हैं, देखो क्यू और पी का अनुपात हम लिख लेते हैं कैसे, क्या है? पाँच अनुपात एक, पाँच अनुपात एक। अब पी और आर का यहाँ पे लिख लेते हैं। पी और आर का कितना दिया गया? छः अनुपात सात। अब इनमें कॉमन क्या है? पी है। अब इस छः की गुणा तो ऊपर करेंगे और इस एक की गुणा करेंगे नीचे, तो क्या होगा? ये आपका आएगा पी अनुपात क्यू अनुपात आर, नहीं सॉरी, ये आएगा आपका क्यू अनुपात पी अनुपात आर। ठीक है, अब आपको निकालना है क्यू अनुपात आर का वैल्यू। कैसे करेंगे? छः में पाँच की गुणा होगी तीस आएगा, यहाँ पर गुणा करेंगे छः की, छः कम छः बीच वाला, फिर छः कम छः ये वाला, और सात एकम सात, यहाँ पर एक की गुणा। ओके, अब इनको कंबाइंड कर लेंगे, क्या होगा? तीस अनुपात छः अनुपात सात। तो गाइज क्यू और आर कौन सा है इसमें से? क्यू ये है, आर ये है, तो क्या होगा? तीस अनुपात सात। क्यू और आर का रेशो क्या हो जाएगा? तीस अनुपात सात। यही सवाल का राइट आंसर हो जाएगा, यानी जो बच्चा ए ऑप्शन मार के आ गए इनका राइट आंसर चला गया। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। गाइज मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, लाइक करते रहेंगे, प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाएंगे, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन मैं आपका करवाऊंगा। ओके, सब्सक्राइब करते रहेंगे। अगला सवाल एक और देख लो, ये भी काफ़ी आसान सवाल था। कैसे करना था? ए और बी किसी कार्य को मिलकर बीस दिन में पूरा करते हैं। ए अकेला इसी कार्य को चौबीस दिन में पूरा करता है। अब बोल रहा है कि बी के द्वारा अकेला इस कार्य को कितने दिन में पूरा किया जाएगा, बी के द्वारा। अब देखो इनका लघुत्तम ले लो, एक सौ बीस आ गया। अब इनकी कार्यक्षमता, टोटल वर्क किसके बराबर होता है? कार्यक्षमता इंटू टाइम। कार्यक्षमता कितनी होगी इसकी? बीस से कम बीस, बीस छिका एक सौ बीस, तो छः इन दोनों की कार्यक्षमता हो जाएगी। चौबीस से कम चौबीस, चौबीस पंजे एक सौ बीस, तो एक ही अकेले की कार्यक्षमता आ गई पाँच और इनकी दोनों की आ गई छः। तो यहाँ से बी की कैसे निकलेगी? तो बी की कैसे निकलेगी? ए प्लस बी आपका है छः और ए अकेला आपका है पाँच। तो इस बात से क्या पता चला, बी यहाँ पर कितना हो गया? एक हो गया। तो गाइज अब निकालेंगे यहाँ से टो, टोटल वर्क कितना है? टोटल वर्क है एक सौ बीस, तो एक सौ बीस यहाँ पर रख देंगे बराबर। एफिशिएंसी क्या है बी की? एक है और गुणा टाइम। तो गाइज इस बात से क्या पता लगा, टाइम इक्वल टू एक सौ बीस बटे एक, यहाँ से इस इक्वेशन से। तो गाइज राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा, ये टाइम आ जाएगा एक सौ बीस दिन, यानी आपका करेक्ट आंसर यहाँ से क्या दिख रहा है आपको, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। तो गाइज इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे।